नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम जैन और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam. S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है ननंद जी को हुआ गलती का एहसास। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिएगा और कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। अंजलि की शादी को छः महीने हो चुके थे और वह अपनी ससुराल में खुश थी। हर दिन काम होने के बाद दोपहर को वह अपनी माँ से फ़ोन पर बात किया करती थी और आज भी दोपहर के दो बज चुके थे, लेकिन अंजलि का आज फ़ोन नहीं आया, जिस कारण उसकी माँ वंदना जी चिंतित हो जाती और वह अपनी बेटी अंजलि को फ़ोन लगाती। अंजलि फ़ोन उठाती तो उसकी माँ पूछती, क्या हुआ बेटी, आज तेरा फ़ोन नहीं आया, मैं तेरे फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी। तो अंजलि ने कहा, माँ वह क्या है ना, आज मेरी ननद और नंदोई जी आए हुए हैं, उन्हीं के लिए चाय और नाश्ता बना रही हूँ, इसलिए टाइम नहीं मिला। तभी अंजलि की सास रसोई घर में आती और कहती, बहू चाय नाश्ता बन गया, बाहर दामाद जी बैठे हैं। तब अंजलि ने कहा, मम्मी जी चाय नाश्ता तैयार है, मैं लेकर आती हूँ, आप चलिए। और अंजलि अपनी माँ से कहती, माँ मैं अभी फ़ोन रखती हूँ, आपसे रात में बात करूँगी। कहकर अंजलि ने फ़ोन रख दिया। अंजलि की माँ वहाँ सोचती, यही समय तो मिलता है मेरी बेटी को कुछ देर आराम करने का, वरना घर में चौबीस घंटे काम करती रहती है। इसी समय आज उसकी ननद नंदोई आ गए, उसने तो थोड़ा आराम भी नहीं कर पाया होगा। अंजलि अपनी ननद नंदोई परिवार के सभी सदस्य के लिए चाय नाश्ता लेकर जाती। सभी नाश्ता करने रखते, तभी अंजलि कहती, आप सभी नाश्ता कीजिए, मैं खाने की तैयारी करती हूँ। तो अंजलि की ननद प्रिया कहती, भाभी जब से मैं आई हूँ आप तो हमारे पास बैठी ही नहीं, थोड़ी देर भी हमारे साथ बात कीजिए, खाना बन जाएगा, बाद में हम सब मिलकर खाना बना लेंगे। अंजलि यह सुनकर मुस्कुराती और वहीं बैठ जाती। बहुत दिनों बाद सभी एक साथ बैठकर बातें कर रहे थे। जब रात के नौ बजे तो अंजलि की माँ का फिर से फ़ोन आता है। वह अंजलि से कहती, तुमने कहा था रात को फ़ोन करोगी, फिर फ़ोन करना क्यों भूल गई? अंजलि ने कहा, अरे माँ, वो दीदी जीजा जी आए हैं तो घर में बहुत सा काम था, इसलिए टाइम ही नहीं मेरा आपको फ़ोन करने का, अभी फ्री हुई हूँ। तभी अंजलि की माँ ने कहा, हे भगवान, तेरी ननंद को आए हुए पूरा एक दिन नहीं हुआ और तुझे काम में इतना व्यस्त कर दिया। अच्छा यह तो बता, रुक रही है कुछ दिन या जा रही है? तब अंजलि ने कहा, नहीं।
माँ, जीजा जी तो चले गए, लेकिन दीदी अभी कुछ दिन घर पर ही रहेंगी। तब अंजलि की माँ ने कहा, तो एक काम कर, तू अपना सामान पैक कर और मायके आ जा, कोई ज़रूरत नहीं है तुझे अपनी ननद की सेवा कराने की। जब वह अपनी ससुराल चली जाएगी तो तू भी चली जाना, वहाँ पर रहेगी तो दिन भर काम में बिजी ही रहेगी, तू उसकी क्या नौकरानी है जो काम करेगी। तब अंजलि ने कहा, माँ आप ऐसा क्यों कह रही हैं, दीदी भी मेरे काम में मदद करती हैं। तब अंजलि की माँ ने कहा, अच्छे से जानती हूँ कितनी मदद करती होगी वह, तेरी सिर्फ चम्मच हिला देती होगी और तू कह रही है मदद करती है। मैं कह रही हूँ ना, तू कल अपने मायके आ जाना। अंजलि अपनी माँ की बात मानती और दूसरे दिन सुबह से ही अपना सामान पैक कर कर अपने मायके चली जाती। अपनी बेटी को देखकर तो वंदना जी बहुत खुश होती और उसे अपने कमरे में लेकर आती और अपनी बहू सुलोचना को आवाज़ लगाकर कहती हैं, अरे बहू, तेरी ननद आई है, उसके लिए चाय नाश्ता तो लेकर आओ। तभी सुलोचना वहाँ आती और कहती है, क्या मैं इनकी नौकरानी हूँ जो इनके लिए चाय नाश्ता लेकर आऊँगी। वंदना जी को सुलोचना की इस बात पर गुस्सा आता और वही कहती, तू कैसे बात कर रही है मेरी बेटी से। तब सुलोचना ने कहा, जो भी कह रही हूँ सच कह रही हूँ, आ जाती हैं हर दो दिन में मुँह उठाकर। इनका मायका और इनका ससुराल एक ही शहर में है, तो इसका मतलब यह तो नहीं कि हर दूसरे दिन यह यहाँ आ जाएं। यह तो आ जाती हैं और मुझे इनकी सेवा करनी पड़ती है। बहुत हो गया मम्मी जी, अब मैं इनकी और सेवा नहीं करने वाली। और हाँ दीदी, जब आप अपनी ससुराल जाओ तो मुझे फ़ोन कर देना, मैं भी वापस आ जाऊंगी। तो अंजलि ने कहा, वापस आ जाऊंगी का क्या मतलब? तब सुलोचना ने कहा, मतलब साफ है, जब तक आप इस घर में रहेंगी तब तक मैं अपने मायके में रहूंगी, कोई नौकरानी नहीं हूँ आपकी कि आपकी सेवा करूँ। तभी अंजलि ने कहा, भाभी आप कैसी बातें कर रही हैं, आज के पहले तो आपने मुझसे कभी ऐसी बात नहीं की, आप तो मेरे आने से हमेशा खुश होती थी, तो आज क्या हो गया? तब सुलोचना कहती, क्योंकि दीदी आज के पहले मुझे पता नहीं था कि आपके यहाँ आने के बाद मैं इस घर की नौकरानी बन जाती हूँ। तब अंजलि ने कहा, क्या मतलब भाभी, मैंने आज तक आपसे कभी बुरे तरीके से बात की किया और मैं तो हमेशा आपके काम में मदद कराती हूँ, तो आप मुझसे ऐसे कैसे बात कर सकती हैं? तब सुलोचना ने कहा, आपकी ननद भी तो आपकी मदद करती हैं घर के काम में, फिर मम्मी जी ने क्यों कहा कि आप उनकी सेवा कर रही हैं, क्या आप उनकी नौकरानी हैं? ये सब सुनकर वंदना जी का सिर शर्म से झुक जाता और सुलोचना कहती, कल मम्मी जी जब मैं आपके लिए चाय लेकर आ रही थी तो मैंने आपकी और दीदी की सारी बातें सुन ली थी और मुझे आपकी यह बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। आप यही तो चाहती हैं कि जब आपकी बेटी घर पर आए तो मैं उससे अच्छे से बात करूं और उसके साथ रहूं, लेकिन जब दीदी की ननंद वहाँ आई तो आपने उनसे साफ कह दिया कि तुझे घर के काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब वंदना जी ने कहा, बहू तू सच कह रही है, मैं तो माँ के प्यार में अंधी हो गई थी और इसी में अपनी बेटी का घर भी बर्बाद कर रही थी। यह जानते हुए कि मेरी बेटी का ससुराल कितना अच्छा है, उसकी सास तो उसे अपनी बेटी की तरह मानती है और ननंद तो छोटी बहन की तरह मानती है, लेकिन फिर भी ना जाने क्यों ऐसा कह दिया है। यह जानते हुए कि बेटियाँ तो मायके में भी काम करती हैं और ससुराल में काम करने से वही नौकरानी नहीं हो जाती, और अपनी बेटी को ही गलत शिक्षा देने रखी, मुझे माफ़ कर दे बहू। तब सुलोचना ने कहा, मम्मी जी माफ़ मत मांगिए, मैं आपसे छोटी हूँ, बस ननंद जी को सही रास्ता दिखा रही थी। तब अंजलि ने कहा, भाभी आप सच कह रही हैं, मुझे इस तरह अपने मायके नहीं आना चाहिए था। मेरी तो ननद साल भर में सिर्फ एक बार ही तो आती हैं और उसमें भी मैं अपने मायके आ गई, अच्छा नहीं रखता। मैं अभी अपनी ससुराल जाती हूँ और अपनी ननंद के साथ रहती हूँ, फिर बाद में मायके आऊँगी अपनी भाभी के पास रहने के लिए, कहकर अंजलि अपनी ससुराल चली जाती। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की ये कहानी आप सभी को पसंद आई होगी। यदि कहानी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.